लोग तयार हैं, पैसे से पैसा कैसे बनाएं उसके बारे में discussion कर लो Suppose करते हैं कि आपके पास पैसा है, थोड़ा बहुत मालनों आपके पास आपके 1000 रुपे भी salary है 100 रुपे होंगे 1000 रुपे salary है, 900 रुपे खर्च कर दियोंगे 100 रुपे होंगे, कुछ तो होगा जो भी आपके पास pocket में है ठीक है, अपन तो minimum से शुरू करता है क्योंकि मैं जानता हूँ 100 रुपे भी बहुत बड़ी बात होती अगर आप minimum रुपे पर भी हो तो देखो, अगर आपके पास पैसे हैं जरूरत आपकी पूरी हो चुकी है तब, उसके बाद अगर थोड़े बहुत आगर आपने save की हैं, तो वो saved पैसे कहां लगाए यह सवाल उठता है तो saved पैसे कहां-कहां लगाए जा सकते हैं एक तो आप लगा सकते हैं बिजनस में तो इसके return का कोई मुखावला नहीं है इसका मतलब business सबसे दा profitable है अगर आपको अपने आप पर यकीन है और अगर आप high risk उठाने को तयार होता हो लेकिन हर किसी में यह मादा नहीं होता क्योंकि business के लिए risk भी बड़ा होता है difficulty भी जादा होती है, क्यों? that is a small business but again, बड़े business के लिए आपको बड़ी team चाहिए ठीक है, आपको इनकी बारीकिया पता होनी चाहिए risk बहुत जादा है और पैसे भी थोड़ा जादा चाहिए तो business वाला काम तो बनेगा है हाल फिलाल तो और business ऐसी चीज़े बाहर निकलके कोई online business करना चाहते हो तो अलग बात है पर business के return का कोई मुगावला नहीं है लेकिन business में risk बहुत जादा है return जादा है तो risk भी बहुत जादा है समझ रहो? तो और इतना समय भी सबसे important चीज़ क्या है? बिजनेस में समय भी बहुत लगता है इतना समय हमारे पास है ही नहीं? इतना time कैसे देंगे? अब दूसरी चीज़ पर आते है if you have money, you can invest that money आप उस पैसे को invest कर सकते हैं तो business तो भूल जाओ, investment पर आजाओ यह हमारा target है invest money, आपने पैसा लगा दिया, भूल जाओ आपको समय नहीं देना उसके बाद समझ रहो? अब investment कहां कहां होती है जरा आप समझो, सबसे पहले तो if you have money, अगर आपके पास extra amount है, आप क्या कर सकते हो? आप FD में डाल दो, RD में डाल दो, PF में डाल दो यह ऐसी चीज़े हैं जिनमें सबसे कम risk होता है कोई risk नहीं है मतलब ना के बराबर risk होता है unless until आपका जो bank है वो ही डूब गया तो अलग बात है otherwise इसमें कोई risk नहीं है आपको वो बोलेंगे आज कल तो वैसे FD में बहुत कम return मिलते हैं HDFC मैं बात करूँ या फिर ICAC की बात करो जो भी bank है, 5% की return है totally, जो पैसा दोगे उसका 5% साल भर में आपको return मिलेगा बहुत कम return है इससे ज़्यादा तो inflation है इससे ज़्यादा महिंगाई हो चुकी है तो वो return ना के बराबर है हाँ इसमें low risk है ठीक है, लेकिन रिस्क low है, risk free है लेकिन return भी अच्छे नहीं मिलते है बहुत कम return दोते है इसके लाबा, आप gold और property में invest कर सकते हो अरे यार, gold और property तक के पैसे होते तो बात ही गया थी हमारे पास इतना पैसे ही नहीं है gold और property की investment के साथ problem यह है कि बहुत दादा expensive है gold के लिए कहां से पैसा लाएं इतना तो महेंगा हो रखा है property के लिए कहां से पैसा लाएं property कोई आजागी यह 100 रुपे में नहीं आएगी तो यह भी investment की एक area है but in that case time consuming है और expensive बहुत है इतना पैसा कहां से लाएंगे हम लोग इतना पैसा है नहीं हमारे पास फिर तीसरा sector कौन सा है? mutual fund यह अब आप आगे हो share market में share market में एक यह थोड़ा सा थोड़ा कम रिस्क वाला काम है यहाँ पर share market में investment हो रही है but mutual fund के through हो रही है यह less risky है as compared to direct आप जो share खरीदते हो लेकिन यहाँ पर average returns मिलते हैं अगर आप mutual fund में पैसा लगाते हो अगर आप 100 रुपया तो भी आप mutual fund में लगा सकते हो लेकिन अगर वही 100 रुपया अगर आप में risk taking capability है और अगर आप share market में लगाते हो directly तो यहाँ पर आपको return भी अच्छे नहीं तो आप ज़रा समझो if you have money तो business अच्छा कुछ नहीं हो सकता बट उसके लिए skill चाहिए इतना हमारे पाद time है नहीं लेकिन investment के चार तरीके एक, दो, तीन, चार इसमें भी ये तो किसी काम का नहीं है क्योंकि return से ज़्यादा तो पैसा बरबाद हो रहा है इसमें बहुत पैसा चाहिए तो ये भी किसी काम का नहीं है बचे दो, एक mutual fund जिसमें ज़्यादा return नहीं मिलते लेकिन ये, इसमें risk ज़्यादा है लेकिन return बहुत अच्छा मिलता अगर आपने ढंक से समझ के लगा लिया तो overall we are talking about investment, we are talking about share market directly